नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ रेशम खान और स्वागत है आप सभी का बात मुद्दे की में। आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में महिला जजों की, कि कितनी उनकी आबादी है और क्या वजह है जो महिलाओं के लिए न्यायिक पदों के लिए पैरवी करना कठिन हो जाता है। तो आपको बता दें, उन्नीस सौ उनासी के बाद से केवल 10 महिलाएं सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची है। वहीं वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के 33 न्यायाधीशों में से केवल 3 महिला न्यायाधीश हैं, जिनमें जस्टिस हिमा कोहली, बेला त्रिवेदी और बीवी नागरत्ना जैसी महिला शामिल है। वहीं जस्टिस नागरत्ना 25 सितंबर 2027 को भारत की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनने की कतार में है और उनका कार्यकाल केवल 36 दिनों का होगा। वहीं 2021 में शीर्ष अदालत में जस्टिस कोहली, नागरत्न और त्रिवेदी की नियुक्ति अपने आप में ऐतिहासिक घटना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में एक साथ इतनी सारी महिला जजों को की नियुक्ति करने का ये पहला मौका था। इसलिए इसके अलावा ये इसलिए भी महत्वपूर्ण था क्योंकि पहली बार हमारे पास सुप्रीम कोर्ट में एक साथ 4 महिला न्यायाधीश थी, जो अब तक की सबसे अधिक संख्या है। इसके अलावा भारत की शीर्ष अदालत के इतिहास में केवल 8 अन्य महिला न्यायाधीश रही है, जिनमें जस्टिस सुजाता मनोहर, रूमा पाल, ज्ञान सुधा मिश्रा, रंजना देसाई, आर भानुमति, इंदु मल्होत्रा, इंदिरा बनर्जी और फातिमा बीवी जैसी महिला शामिल है। इसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में कुल दो सौ अड़सठ न्यायाधीशों में से केवल 11 महिलाएं रही हैं। वहीं दूसरे शब्दों में सर्वोच्च न्यायालय के सभी न्यायाधीशों में से केवल 4.1% महिलाएं हैं, जबकि शेष छियानवे फीसदी पुरुष हैं। वहीं आपको बता दें, वर्तमान में भारत में 25 उच्च न्यायालय हैं, जिनमें न्यायाधीशों की कुल स्वीकृत संख्या 1114 है। हालांकि केवल सात सौ बयासी न्यायाधीश ही कार्यरत हैं, जबकि शेष 332 न्यायाधीशों के पद खाली हैं और इनमें से केवल 107 न्यायाधीश महिला हैं। यानी भारत के उच्च न्यायालयों में कुल न्यायाधीशों में महिला न्यायाधीश तेरह है। वहीं वर्तमान में गुजरात उच्च न्यायालय को छोड़कर देश किसी उच्च न्यायालय में महिला मुख्य न्यायाधीश नहीं है। वहीं आपको बता दें, कॉलेजियम ने इस साल जुलाई में न्यायमूर्ति सुनीता अग्रवाल को गुजरात हाईकोर्ट में नियुक्त किया था, क्योंकि देश के किसी हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश की कुर्सी पर कोई महिला जज नहीं थी। वहीं आपको बता दें, निचली न्यायपालिका में महिलाओं के प्रतिनिधित्व पर साल 2018 में विधि सेंटर फॉर लीगल पॉलिसी ने एक रिपोर्ट पब्लिश की थी, जिसमें बताया गया था कि निचली न्यायपालिका में 15,806 न्यायाधीश हैं। वहीं रिपोर्ट में पाया गया कि तीन सबसे छोटे राज्य गोवा, मेघालय और सिक्किम में कुल 103 न्यायाधीश हैं और इन राज्यों में महिला न्यायाधीशों का प्रतिशत 60 फीसदी से अधिक है। वहीं तेलंगाना और पौंडीचेरी को छोड़कर अन्य सभी राज्यों में महिला न्यायाधीशों का प्रतिशत 40 फीसदी से कम रहा है। हालांकि उच्च न्यायपालिका में महिलाओं के लिए कोई आरक्षण नहीं है, लेकिन आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, कर्नाटक, ओडिशा, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना और उत्तराखंड सहित कई राज्यों में निचली न्यायपालिका में महिलाओं के लिए कोटा प्रदान किया है और उनके लिए कुल सीटों का 30 से 35 तक आरक्षित किया गया है। वहीं आपको बता दें, न्यायपालिका में महिला प्रतिनिधित्व की कमी के कारण में पुरानी मानसिकता शामिल है, जिससे महिलाओं के लिए न्यायिक पदों के लिए पैरवी करना कठिन हो जाता है। और इसके अलावा यौन उत्पीड़न, लोगों द्वारा हाई रिस्क वाले मामलों में महिला अधिवक्ताओं पर भरोसा न करना और शौचालय से लेकर मृत्यु अवकाश तक की बुनियादी ढांचे की कमी भी न्यायपालिका में महिलाओं की कम संख्या के लिए जिम्मेदार है। तो आपकी इस बारे में क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। तो आज का मुद्दा यही खत्म करते हैं, कल फिर जुड़ेंगे नए मुद्दे के साथ। बात मुद्दे की में देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे N27 news.
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।